इस समय 10 लोकसभा सीटों पर, छियानवे लोकसभा सीटों पर 10 राज्यों के समय मतदान हो रहा है और 11 बजे तक वोटिंग परसेंटेज क्या है ये हम आप तक पहुंचाएंगे। लेकिन छियानवे लोकसभा सीटें जहां पर लगातार मतदान हो रहा है, तस्वीरें Bharat 24 आपको दिखा रहा है। 10 राज्यों की कुल छियानवे लोकसभा सीटें जहां दिग्गजों ने अपने मत के अधिकार का इस्तेमाल किया है। चौथे चरण का चुनाव और 10 राज्य छियानवे लोकसभा सीटें, चार घंटे का मतदान अब तक पूरा हो चुका है। दस राज्यों की छियानवे सीटों पर मतदान सुबह सात बजे से लगातार जारी। चौथे चरण का मतदान इस समय चल रहा है और सुबह ग्यारह बजे तक मतदान, जिसमें लंबी लंबी कतारें देखने को मिली है। दस राज्यों की छियानवे लोकसभा सीटें जहां पर चौथे चरण का मतदान लगातार जारी है। चार घंटे का मतदान पूरा हो चुका है, लेकिन अभी शाम तक का वक्त है, इसलिए Bharat 24 भी आपसे अपील करता है कि आप घर से बाहर निकले और अपने मत के अधिकार का इस्तेमाल जरूर करें।
शिखा, बिल्कुल, क्योंकि ये वाला जो चरण है वो डिसाइडिंग चरण है और हमने थर्ड फेज के लिए भी यही कहा था, पर इसके लिए इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि जितने राज्यों में यहाँ पर चुनाव है उनमें से वो राज्य ऐसे हैं जहाँ पर कई सीटों पर, यानी 96 में से कई ऐसी सीटें हैं जहाँ वन परसेंट का डिफरेंस 2014-19 में रहा था।
हम्म। हम्म।
तो इसीलिए इसको डिसाइडिंग फैक्टर मान रहे हैं कि वो जो हम स्विंग वोटर्स की बात करते हैं, फ्लोटिंग वोटर्स की बात करते हैं, वो वो सीटें डिसाइड करेगा।
हम्म।
यानी कि 21 सीटें ऐसी हैं जहां पर 2014 में और 2019 में हार जीत का एकदम बदलाव था, तो एक परसेंट वोट परसेंटेज का डिफरेंस रहा है।
हम्म।
इसीलिए ये डिसाइडिंग फैक्टर है कि ऐसी 21, 22, 25 सीटें वो कौन सी होंगी जो 2014 में अगर किसी एक पार्टी के साथ थी, 19 में अगर दूसरी पार्टी के साथ थी, तो 24 में किसके साथ जाने वाली
हम्म। बिल्कुल। अच्छा, और अदिति, चूंकि साउथ के समीकरण को भी अगर समझें तो आंध्र प्रदेश की 25 लोकसभा सीटें हैं जिस पर चुनाव है। अब आंध्र प्रदेश में जब चुनाव है तो ये क्या डिसाइसिव फैक्टर रहने वाला है बीजेपी के लिए?
बेहद ज्यादा। वजह यह है कि जिस तरीके से कर्नाटक से बहुत ज्यादा उम्मीदें दक्षिण के लिहाज से रहती हैं, ठीक वैसे ही तेलंगाना और फिर आंध्रा ऐसे राज्य हैं जहां से इस बार भारतीय जनता पार्टी को बहुत उम्मीदें हैं और आंध्रा से ज्यादा तेलंगाना।
हम्म। हम्म।
लेकिन आंध्रा में भी इस बार अलग तरीके से पॉलिटिक्स की गई है।
हम्म।
पहली बात तो कांग्रेस ने तो केवल जिस तरीके से अगर देखा जाए कि आंध्रा में जो पूरी पॉलिटिक्स चल रही है केसीआर के की अगर बात करें तो और तमाम मुद्दों पर बीआरएस इस बार बैकफुट पे है और इस बार कांग्रेस जी
हम्म। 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 जी बिल्कुल। तो देखिए तेलंगाना और आंध्र प्रदेश, और अदिति आप तो साउथ में घूमी भी और हमारे साथ अब मेहमान भी हैं, जुड़ गए हैं, इंट्रोडक्शन भी आपका करवा देते हैं। एस एन सिंह प्रवक्ता बीजेपी इस वक्त हमारे साथ, राहुल लाल जी राजनीतिक विश्लेषक हमारे साथ स्टूडियो में और सर्वेश पाठक इस समय है। अदिति, आप कह रही थी साउथ के फैक्टर की आप बात कर रही थी, आंध्र की बात कर रही थी, आप तेलंगाना की बात कर रही थी।
आंध्रा और तेलंगाना ये दो ऐसी जगह हैं जहां जिसको लेकर के बीजेपी हमेशा सजग रही है, कर्नाटक से इतर अगर बात करें। अब बीजेपी के पास ज्यादा कुछ अगर बटोरने के लिए है तो दक्षिण के एरिया से है, तो जब आप साउथ पहुंचे वहां का समीकरण आपने क्या देखा?
देखिए, हर इलाके का समीकरण अलग है। पहले तो ये समझना जरूरी है कि साउथ का मिशन कितना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि 131 सीटें आती हैं। ठीक वैसे ही पश्चिम बंगाल, बिहार और अगर बात करें महाराष्ट्र, यहाँ की अगर तीनों सीटें मिला ले तो भी 130 सीटें हैं। तो एक तरफ तो अगर इधर बात करें उत्तर की तरफ तो पश्चिम बंगाल, बिहार और महाराष्ट्र 130 सीटें, वहीं दक्षिण की बात करें तो 131 सीटें। उसमें सबसे इंपॉर्टेंट है कर्नाटक, जिसका हो चुका है चुनाव। अब बात आती है तेलंगाना की। तेलंगाना में फिलहाल किसकी सरकार है? कांग्रेस की सरकार आ चुकी है, भारतीय जनता पार्टी। और हम शिखा, आप और मैं पहले भी आंध्र और तेलंगाना में बात कर चुके हैं डिटेल्ड में, प्योर पॉलिटिक्स में। तो देखिए, यहाँ पर इस बार बीआरएस बैकफुट पे है। भारतीय जनता पार्टी बीआरएस का वोट बैंक और संगठन दोनों अपनी तरफ शिफ्ट करने की कोशिश कर रही है। और सीधा सीधा टारगेट क्या है कि जितना बीआरएस ने ठगा जनता को, नरेंद्र मोदी लगातार ये कह रहे हैं भ्रष्टाचार को लेकर, उससे डबल अब कांग्रेस ठग रही है। और जो 120 दिन निकले हैं तेलंगाना सरकार के, उसमें कांग्रेस ने वो वायदे पूरे नहीं करे जो उसको करने थे लोकसभा चुनाव से पहले। एक तो ये मुद्दा। अब आते हैं आंध्रा पे। हालांकि बहुत सारे फैक्टर्स हैं, जैसे बात करें तेलंगाना की तो बंदी संजय ओबीसी समाज से आते हैं, ना तो विधानसभा में उनको प्रायोरिटी दी गई, उनको दिल्ली बुला लिया गया, तब से नाराजगी है, नहीं तो आज शायद नतीजे कुछ और होते विधानसभा के। अभी भी कहीं ना कहीं वो वोट बैंक जो है या वो समर्थक है वो नाराज है बंदी संजय को आगे ना करने के चलते। अब आते हैं आंध्रा पे। आंध्रा में चीजें अलग हैं। आंध्रा में वाईएसआर के साथ, वाईएसआर की दो चीजें हैं, पॉलिसीज लोग पसंद करते हैं लेकिन भ्रष्टाचार भी है, और साथ में साथ में जिस तरीके से वहां का जो समीकरण है, लेकिन इस बीच में शायद हम आसनसोल आपको लिए चलते हैं क्योंकि वहां पर हमारे प्रत्याशी ने बात की है, हमारे रिपोर्टर ने प्रत्याशी से सीधे बात की है। आसनसोल की तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं और Bharat 24 की टीम जमीन पर मौजूद है और वहां पर चुनाव लड़ रहे प्रत्याशियों से Bharat 24 की टीम ने बात की है। तस्वीरें आपके सामने हैं और आसनसोल बेहद महत्वपूर्ण शिखा जगह है।
और बिल्कुल बिल्कुल बहुत महत्वपूर्ण है और आसनसोल को लेकर के जो सियासत है अदिति वो लगातार होती रही। Bharat 24 पर आप ये मेगा कवरेज देख रहे हैं। छियानवे लोकसभा सीटें के दस राज्य जहां पर इस समय सतत मतदान किया जा रहा है। एस एस आलूवालिया से बात किया है हमारे सहयोगी धनंजय ने, पहले आपको सुनवाते हैं।
बीजेपी के आसनसोल प्रत्याशी एस एस वालिया हमारे साथ मौजूद हैं। उन्होंने एक वॉर रूम बनाया जहाँ से मॉनिटरिंग कर रहे हैं कि कौन कौन से क्षेत्रों में किस तरह से वोटिंग हो रही है। तमाम चीज़ों बात करने के लिए हमारे साथ एस एस वालिया साहब मौजूद हैं। सर, आप एक वॉर रूम के तहत सभी विधानसभा क्षेत्रों की निगरानी भी कर रहे हैं, किस तरह से वोटिंग हो रही है आसनसोल में, क्या कहना चाहिए?
अभी वोटिंग जो हो रही है अभी तो मोर और लेस पीसफुल है। और सुबह से लेकर अब तक करीब तेरह परसेंट प्लस वोट पॉल हो चुके हैं। अभी साढ़े ग्यारह बजे एक नया अपडेट लेंगे तो उसको पता लगेगा कि हम लोगों को कितने कितने परसेंट हुआ है। वोटिंग जो होती है कि जनता का जो विचार है, जनता की जो अभिप्राय है और जो अपना वो ये देते हैं, वो तभी देते हैं जब उसका परसेंटेज बढ़ता है। तो परसेंटेज इस हिसाब से अगर चला तो हम उम्मीद करते हैं सत्तर, पचहत्तर या अस्सी परसेंट तक वोटिंग हो जाएगी शाम तक।
सर, यहाँ पे देखिए, जब बीजेपी ने लेफ्ट के जो गढ़ था उसको हटा के बीजेपी की सांसद बने थे, उसके बाद भले वो टीएमसी में चलेंगे, फिर अब आपको यहाँ से उम्मीदवार बनाया गया है, शत्रुघ्न सिन्हा आपके विपक्ष में खड़े हैं, किस तरह से टक्कर मिल रहा है, किन किन मुद्दे को लेकर यहाँ पे जनता आपको समर्थन?
अब देखिए, ये प्रचार का विषय था, प्रचार तो समाप्त हो गया, आज तो चुनाव हो रहा है और जनता के हाथ में बटन है, बटन को दबाकर उन्होंने अपना निर्णय देना है, उसका इंतजार करें हम।
नहीं, आप यहीं के बेटे हैं सर, यहीं से पहले बड़े हैं, यहाँ बंगाल में पढ़ाई लिखाई भी की है, तो एक समर्थन होता है, कनेक्टिविटी होती है, उसको कितना समर्थन?
नहीं, मैंने मैंने इसीलिए कहा ना कि ये प्रचार का विषय था, प्रचार में प्रचार का काम खत्म हो गया। आज तो बटन लोगों के हाथ में है, चाहे वो मेरे को धरती पुत्र माने और चाहे किसी को बाहरी माने, चाहे किसी को सिनेमा का हीरो माने, किसी को पॉलिटिशियन माने, सांसद माने, उन्होंने तो चुनना है अपना एक जनसेवक।
ओवरऑल बंगाल के चुनाव की बात करें, भारत के चुनाव की बात करें, राष्ट्रवाद का एक मुद्दा है, लेकिन जो इस आसनसोल लोकसभा सीट की अगर बात करते हैं तो उन्होंने कई आरोप लगाते हैं, शत्रुघ्न सिन्हा बीजेपी के कई तरह के आरोप लगाते हैं और खासकर आपके भी कहा कि यहाँ पर राष्ट्रवाद का मुद्दा नहीं चलेगा।
ऐसा है कि भारत, आसनसोल भारत का हिस्सा है ना, यहाँ राष्ट्रवाद नहीं चलेगा तो क्या आतंकवाद चलेगा या संतरासवाद चलेगा, क्या चलेगा? जो लोग आरोप लगाते हैं, आप ही की भाषा बोल रहा हूं मैं, कि लोग कहते हैं कि यहाँ राष्ट्रवाद नहीं चलेगा तो क्या चलेगा वो बता दें।
बीजेपी प्रत्याशी एस एस वालिया से हमने बात की, उनके जो मुद्दे थे उन जानने की कोशिश की और उन्होंने साफ साफ कहा कि यहाँ पर राष्ट्रवादी की जो बातें हैं, जो विपक्ष में खड़े हैं, उनकी बातों को नकारेंगे और यहाँ से बीजेपी के जो उम्मीदवार हैं वो विजयी बनेंगे। अपने सहयोगी अरविंद के साथ मैं धनंजय, Bharat 24, आसनसोल।
तो जाहिर है अदिति, इस समय जो है प्रत्याशियों के अंदर एक उत्साह का माहौल है और उत्साह हो भी क्यों ना, क्योंकि 400 प्लस का टारगेट जब एनडीए की तरफ से सेट किया गया है और 380 का टारगेट बीजेपी के लिए सेट है, तो ये प्रत्याशी उत्साहित हैं कि प्रधानमंत्री मोदी के चेहरे पर ही सही लेकिन चुनाव जीते जाएंगे। एक बार फिर से इंट्रोडक्शन करवा देते हैं, गेस्ट का बड़ा पैनल हमारे साथ मौजूद, एस एन सिंह प्रवक्ता बीजेपी हमारे साथ, राकेश शेट्टी प्रवक्ता कांग्रेस, विजय राठी प्रवक्ता सपा, राहुल लाल राजनीतिक विश्लेषक और सर्वेश पाठक इस समय हमारे साथ मौजूद हैं और अदिति नागर हमारी पॉलिटिकल एडिटर इस समय हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। अदिति, अब चूंकि एक समीकरण, अगर मैं आपसे पूछूं कि चौथे चरण में जो डिसाइसिव फैक्टर है वो क्या रहने वाला है, बड़ा संक्षिप्त में, उसके बाद फिर गेस्ट के पास हम चलते हैं।
क्या रहने वाला है? और दूसरी चीज ये, वोटिंग परसेंटेज को लेकर के पिछले तीन चरणों में काफी ज्यादा इसे मुद्दा बनाया गया। कभी कहा गया कि बीजेपी इससे हार जाएगी, वोटिंग परसेंटेज कम है, तो फिर आगे आते आते जो है वोटिंग परसेंटेज गेन हुआ है। अब आपको क्या लगता है क्या होने वाला है, क्या हो रहा है?
बिंदुवार समझ लेते हैं। पहला, हम किसी भी एक पिक्चर में जब इंटरवल पर पहुंच जाते हैं तो वो पिक्चर और इंटरेस्टिंग हो जाती है। ठीक उसी तरह लोकसभा चुनाव की इस पिक्चर में हम इंटरवल तक पहुंच चुके हैं, यानी कि आधा निकल चुका है, आधा बचा है, और ये आधा हमेशा आपको क्लाइमेक्स की तरफ ले जाता है, इसलिए बहुत महत्वपूर्ण होता है। दूसरी बात है कि आपने कहा कि क्या बिंदु महत्वपूर्ण है। इस 96 सीट्स में पांच सीटें बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें बंगाल की दो सीटें हैं, एक महुआ मोइत्रा की, एक बहरमपुर की बात कर लें। इसके अलावा तेलंगाना की बात करें तो हैदराबाद वाली सीट बहुत महत्वपूर्ण है, जिस पर नजर है कि क्या होगा वहां पर। भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरीके से उतारे हैं महिला प्रत्याशी, तमाम चीजें तो ऐसी पांच सीटें हैं जो बहुत ज़्यादा, जैसे अखिलेश यादव की अगर कन्नौज की बात कर लें, उसके अलावा अगर बिहार चले जाएं तो बिहार की पांचों में से जो एक सीट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, जहाँ पे गिरिराज सिंह लड़ रहे हैं।
जी, हम्म जी, समस्तीपुर।
यहाँ पर किस तरह का माहौल है। अब आपने कहा फैक्टर, फैक्टर है फ्लोटिंग वोटर्स।
अच्छा अदिति, बिहार के हाजीपुर में इस समय प्रधानमंत्री मोदी का संबोधन चल रहा है, आपको सीधा लिए चलते हैं।